हेलो स्टूडेंट्स, मैं आप हाउ आर यू बेटा? मैं आपकी English teacher Usha ma'am. Today we are going to start story number 4 of plus one class, The Model Millionaire, written by Oscar Wilde. बेटा इसकी हमने एमसीक्यू और शॉर्ट Question Answers हम ऑलरेडी कर चुके हैं। आज हमने इसके Long Question Answers करने हैं। Long Question Answer शुरू करने से पहले मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो भी बच्चे मेरी वीडियो देख रहे हैं वो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जितने भी हमारे वीडियोज़ हैं बेटा वो हमारी Playlist में हैं और उसके पीडीएफ जो हैं वो हमारी वेबसाइट में आपको अवेलेबल हो जाएंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो आज हमने स्टार्ट करना है Long Question Answers, ठीक है। तो Long Question Answers में फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, give in your own words a pen portrait of Baron Hausberg. Baron Hausberg के बारे में हमने बताना है। Baron Hausberg is a millionaire. Baron Hausberg एक करोड़पति है। He is one of the richest man of Europe. वह यूरोप के अमीर आदमियों में से एक है। He has a whim to have himself painted as a beggar. उसकी एक तीव्र इच्छा थी, बहुत इच्छा थी कि वो एक भिखारी के रूप में अपनी तस्वीर बनाए, चित्र बनाए। He proves a very successful model, और वो एक सफल मॉडल सिद्ध होता है। He looks every inch in a, a beggar. वो हर तरह से एक भिखारी दिखाई देता है। He leans over a coarse stick, और वो एक खुरदरी सी छड़ी के ऊपर झुका हुआ होता है। His clothes are in rags, और उसके जो कप-, कपड़े हैं वो चीथड़े बन चुके हैं, यानी फट चुके हैं। He holds out an old hat for alms, और उसने एक पुराना, अ, जो हैट है, टोप है, वो भिक्षा के लिए आगे किया हुआ है, पकड़ा हुआ है। He looks the very picture of misery, और वह दुख की पूरी तस्वीर दिखाई देता है। Hughie takes him for a real beggar, और जो ह्यूई होता है बेटा वो उसको असल में भिखारी समझ लेता है। He slips a pound into his hand, और वो एक पाउंड उसके हाथ में दे देता है। वी कैन से दैट, हम कह सकते हैं कि Baron Hausberg is a millionaire model, कि बैरन हसबर्ग जो है एक करोड़पति मॉडल है। But more important than that, लेकिन इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है, he proves a model millionaire, कि वो एक मॉडल करोड़पति सिद्ध होता है। He comes to know of Hughie's problem in love, जब उसको ह्यूई की समस्या के बारे में पता चलता है कि वो प्यार में है। He sends him a cheque और टेन थाउजेंड पाउंड्स। तो वो उसको दस हज़ार पाउंड का एक चेक भेजता है। Thus he enables Hughie to marry his beloved. तब वो ह्यूई को इस योग्य बनाता है कि वो अपनी प्रेमिका से शादी कर सके। Baron proves a model of compassion and charity. इस तरह से बैरन जो है वो एक परोपकार और दया का मॉडल सिद्ध होता है। He is indeed a model millionaire. वो सचमुच ही एक मॉडल करोड़पति है। सेकंड क्वेश्चन हमारा, what impression do you form of Hughie's character, यानी कि ह्यूई के चरित्र के बारे में आप क्या जानते हो? तो इसका आंसर है Hughie was wonderful good looking. वो एक बहुत ही सुंदर अद्भुत व्यक्ति था। He was popular with men and women equally, और वो आदमी औरत दोनों में इक्वली बराबर रूप से वो लोकप्रिय था। He never said any unkind word, और वो कभी भी अपशब्द नहीं बोलता था। इनफैक्ट असल में he had every quality except that of making money, और उसमें हर एक क्वालिटी थी बजाय पैसा कैसे बनाना है वो नहीं जानता था। He tried his hand at many profession, और बहुत से कामों में उसने अपना हाथ आजमाया, बट ऑलवेज फेल, लेकिन हमेशा ही असफल रहा। To make it worse he was in love, उससे भी बुरी बात ये हुई कि वो प्यार में था। He loved a colonel's daughter, और वो कर्नल की बेटी को प्यार करता था। But the colonel would not let him his marry his daughter, लेकिन वो अपनी लड़की की शादी उससे नहीं करना चाहता था। He said that, उसने कहा, first he must have ten thousand pound of his own, सबसे पहले उसके पास अपने दस हज़ार पाउंड होने चाहिए। At last his kind and noble nature got him the reward he desire, और अंत में ह्यूई का जो दयालुपन था और उसकी अच्छा स्वभाव था उसको इनाम मिलता है जैसा वो चाहता है। Baron Hausberg was so impressed by him, Baron Hausberg उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है, that he sent him a cheque for ten thousand pound, कि वो उसको दस हज़ार पाउंड का एक चेक भेजता है। Thus he was able to fulfil the colonel condition and marry his daughter. इस तरह से हुई जो होता है वो कर्नल की जो उसने कंडीशन रखी होती है अपनी लड़की के साथ शादी करने की दस पाउंड की, वो पूरे करने के योग्य होता है, वो उसकी लड़की से शादी कर पाता है। तो ये हमारे सेकंड क्वेश्चन कंप्लीट होता है। तो अब हमने स्टार्ट करना है थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन है how How and why did Hughie oblige the old beggar? Answer है इसका वन डे, एक दिन, Hughie went to see his friend, वो अपने फ्रेंड को देखने जाता है एलन ट्रेवर। एलन ट्रेवर अपना फ्रेंड है उसका, हु वाज पेंटर, जो कि एक चित्रकार है। ही सा, वह देखता है, Trevor painted a wonderful picture of a beggar man, कि वो एक भिखारी की तस्वीर बहुत ही अद्भुत बना रहा है। The beggar himself was standing in a corner of the studio, और जो भिखारी था वो खुद एक स्टूडियो के कोने में खड़ा था। He was wizened old man, वो एक बहुत ही जिसको कहते हैं मुरझाया हुआ बूढ़ा व्यक्ति था। His face was wrinkled, और उसका चेहरा जो था वो झुर्रियों से भरा हुआ था। He had brown cloak over his shoulder, और उसने अपने कंधों के ऊपर ब्राउन कलर का चोगा सा पहना हुआ था, यानी कोट टाइप पहना हुआ था। It was all in rags, वो सारा फटा हुआ था। His thick boots had many patches, और उसके भारी भरकम बूटों के ऊपर काफ़ी पैचेस लगे हुए थे। He had rough stick in one hand, और उसके एक हाथ में रफ सी खुरदरी सी छड़ी पकड़ी हुई थी। He was leaning over his stick, और वे अपनी छड़ी के ऊपर झुका हुआ था। विद his other hand, और दूसरे हाथ में he was holding out his forearm, और उसने एक कटोरा हाथ में भिक्षा के लिए पक, पकड़ा हुआ था। The old beggar looked the very picture of misery, और वो एक दुख की पूरी तस्वीर दिखाई दे रहा था। He was deeply moved by the miserable looks of the old beggar, और वो जो ह्यू था वो उस भिखा बूढ़े भिखारी की दयनीय दिशा देखकर बहुत ही वो प्रभावित होता है, एकदम से उसका दिल पिघल जाता है। और he could not help pitying him, और वह उसके दया किए बगैर उसके ऊपर रह नहीं सका। He felt in his pocket, वो अपनी जेबों को टटोलता है, but could find only one pound in them, लेकिन सिर्फ एक पाउंड ही उसकी पॉकेट में, उसके जेब में मिलता है। Then he walked up to the beggar, तब वो भिखारी के पास जाता है, and slipped the pound into his hand, और उसके हाथ में एक पाउंड थमा देता है, दे देता है भिखारी को। तो ये हमारे जो क्वेश्चन है थर्ड के तीन के तीन क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। मेरे ख्याल में ये सारे सबको समझ आ गए होंगे। तो बेटा कहीं भी आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट के ज़रिए हमें बताएं, हम उसको पूरा करने की कोशिश करेंगे। Thank you for watching my video. Next video बेटा हम पंच परमेश्वर पर बनाएंगे।
ਰਹਿਣ ਦਿਓ, ਰਹਿਣ ਦਿਓ, ਰਹਿਣ।